इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से ज़रूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी। Luliconil cream is an antifungal medicine used to treat fungal infections of the skin such as athlete's foot, dhobi itch, thrush, ringworm, and dry, flaky skin. यह इन इन्फेक्शन रो पैदा वाले कवक को बढ़ने से रोकता है। Luliconil cream should be used in the dose and duration as prescribed by your doctor. इसे अधिक बार या निर्धारित मात्रा से अधिक मात्रा में इस्तेमाल न करें क्योंकि यह आपकी समस्या को तेज़ी से ठीक नहीं करेगा और केवल साइड इफ़ेक्ट बढ़ा सकता है। त्वचा के संक्रमण आमतौर पर दो से चार सप्ताह के उपयोग के बाद ठीक हो जाते हैं। अगर आपकी स्थिति में कोई सुधार नहीं होता है तो इस बारे में अपने डॉक्टर को बताएं। प्रभावित क्षेत्र को साफ और सूखा रखने और इस्तेमाल करने से पहले और बाद में हाथ धोने से दवा के प्रभाव को बढ़ाया जा सकता है। अगर आपको एथलीट फुट की बीमारी है तो अपने मोजे या टाइट्स को अच्छी तरह धोएं और अगर संभव हो तो अपने जूते को रोजाना बदलें। इस दवा का सबसे आम साइड इफ़ेक्ट लगाई गई जगह पर जलन, खुजली और लाली है। इससे त्वचा में सूखेपन, पपड़ी उतरने और फफोले होने जैसी समस्याएं आ सकती हैं। ये आमतौर पर गंभीर नहीं होते हैं और समय के साथ अपने आप ठीक हो जाते हैं। अगर ये बने रहते हैं या इनसे आपको परेशानी हो रही है तो डॉक्टर से संपर्क करें। यदि आप किसी एलर्जिक रिएक्शन जैसे कि दाने, होंठ, गले या चेहरे की सूजन, निगलने या सांस लेने में समस्या और मतली के लक्षण देखते हैं तो इमरजेंसी सहायता लें। आंखों के संपर्क में ना आने दें। आकस्मिक कांटेक्ट के मामले में पानी से अपनी आंखों को धो लें और तुरंत चिकित्सकीय सहायता लें। ऐसी संभावना नहीं है कि मुंह या इंजेक्शन से ली जाने वाली अन्य दवाएं इस दवा के काम करने के तरीके पर असर डालेंगी, लेकिन अगर आपने हाल ही में किसी अन्य क्रीम का इस्तेमाल किया है जिसमें स्टेरॉइड था या अगर आपको किसी अन्य एंटीफंगल दवा से एलर्जी हुई थी तो अपने डॉक्टर को यह बात बताएं। यदि आप गर्भवती हैं या स्तनपान करा रही हैं तो इस दवा का उपयोग करने से पहले अपने डॉक्टर से पूछें। वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें। धन्यवाद।